ओम शांति। मैं डॉक्टर सचिन परब मुंबई से बोल रहा हूँ। स्वास्थ्य की श्रृंखला में हमने संपूर्ण स्वास्थ्य और स्वास्थ्य के अलग-अलग प्रकार देखे, शारीरिक, मानसिक, सामाजिक स्वास्थ्य और भावनिक स्वास्थ्य। आज हम देखने वाले हैं सभी स्वास्थ्य का जड़ या बीज, जिसको हम कहते हैं आध्यात्मिक स्वास्थ्य। जैसे कि हमने पिछले कुछ एपिसोड में देखा कि भावनिक स्वास्थ्य या इमोशनल इंटेलिजेंस, ये कंसेप्ट नाइन्टीज़ में डैनियल गोलमैन नाम के साइकोलॉजिस्ट ने या मनो विकार तज्ञ, उन्होंने इसको बहुत फेमस किया। उसके बाद 10 साल के बाद 2000 में इयन मार्शल और डैना जोर नाम के दो साइकोलॉजिस्ट में एक नया कंसेप्ट लाया और उसका नाम रखा एसक्यू या स्पिरिचुअल क्वोशंट। उन्होंने कहा आईक्यू और ईक्यू माना एक बुद्धि अंक होता है और एक भावनिक बुद्धिमत्ता होता है, दोनों को यूज़ करने के लिए एसक्यू ज़रूरी है। एसक्यू को या स्पिरिचुअल क्वोशंट या आध्यात्मिक बुद्धि अंक को उन्होंने अल्टीमेट इंटेलिजेंस कहा है कि जिस व्यक्ति का एसक्यू अच्छा है वो अपने बाकी सभी क्यूज को अच्छी तरह से इस्तेमाल करना जानता है। अगर आपका आईक्यू अच्छा है, ऐसे कहते हैं कि आपका आईक्यू अच्छा है माना अगर आप बुद्धिमान हैं तो आपको जॉब मिलता है। अगर ईक्यू अच्छा है, इसका मतलब आप रिश्ते बहुत अच्छी तरह से रख पाते हो, भावनाओं को खुद के और दूसरों के समझते हो, तो आपका प्रमोशन अच्छा होता है। लेकिन वो कहते हैं कि जब आपका एसक्यू अच्छा है तभी आप जीवन में संतुष्ट और समाधानी हो सकते हैं। तो एसक्यू बहुत इम्पॉर्टेंट है। एज ए डॉक्टर मैं कहना चाहूँगा कि पहले जागतिक स्वास्थ्य संगठना ने स्वास्थ्य की व्याख्या में आध्यात्मिक कंपोनेंट डाला हुआ नहीं था। वो कहते थे केवल शारीरिक, मानसिक और सामाजिक स्वास्थ्य। लेकिन आज जागतिक स्वास्थ्य संगठना ने स्वास्थ्य की व्याख्या में भी आध्यात्मिकता को इम्पोर्टेंस दिया हुआ है, क्योंकि उन्होंने देखा कि जिनका आध्यात्मिक स्वास्थ्य अच्छा है वो बाकी स्वास्थ्य को बहुत अच्छा रख सकते हैं। इसलिए हम आध्यात्मिक स्वास्थ्य को आ, बहुत इम्पोर्टेंस देते हैं। आज की दुनिया में हम देख रहे हैं कि चारों तरफ पॉल्यूशन है, माना वायु प्रदूषित है, पानी प्रदूषित है, भोजन प्रदूषित है, तो बीमारी से बचना कलयुग के अंत में बहुत मुश्किल है। लेकिन अगर बीमारी आ भी गई आपको शारीरिक, अगर आपका आध्यात्मिक स्वास्थ्य अच्छा है तो आप उस बीमारी को नियंत्रण में रख सकते हैं या उसको मैनिफेस्ट होने से दूर रख सकते हैं या फिर उसको पूरी तरह से ठीक कर सकते हैं अपनी आध्यात्मिक स्वास्थ्य के बल पर। अभी आध्यात्मिक स्वास्थ्य किसे कहेंगे?
जैसे कि अंग्रेजी का शब्द है स्पिरिचुअल हेल्थ, तो उसमें स्पिरिट है। स्पिरिट माना सोल, एनर्जी, आत्मा, रूह, ये अलग-अलग शब्द है। तो हम कौन है वास्तविकता में और हम कहाँ से आए और हमारे जीवन का लक्ष्य क्या है, पर्पस एंड मीनिंग, ये अंग्रेजी के दो शब्द हम स्पिरिचुअल हेल्थ में इस्तेमाल करते हैं। तो जिन लोगों का अपने जीवन में पर्पस और मीनिंग होता है उनका आध्यात्मिक स्वास्थ्य अच्छा होता है। इसके ऊपर बहुत सारा रिसर्च हुआ है। आपके वैल्यू सिस्टम और आपकी मान्यताएं, ये भी आध्यात्मिक स्वास्थ्य में आती है। तो हम शरीर नहीं है, शरीर से भिन्न एक चैतन्य शक्ति है और एक हायर पावर है जिसको आप गॉड कहो, अल्लाह कहो, ईश्वर कहो, इसमें जो विश्वास रखने वाले होते हैं उनका आध्यात्मिक स्वास्थ्य अच्छा होता है और जीवन में जब परिस्थिति आती है तो उनका अच्छी तरह से सामना कर पाते हैं। तो आध्यात्मिक स्वास्थ्य को अच्छा रखने के लिए आपको अपने आप को रियलाइज़ करना पड़ेगा कि आप इस पृथ्वी पर किस लिए आए हो। ये थोड़ा साइकोलॉजी की भाषा में मैं कह रहा हूँ क्योंकि हम डॉक्टर्स प्रूफ के ऊपर ज़्यादा विश्वास करते हैं। तो आज हमारे पास ये डेटा है, हालांकि ये भारत की परंपरा है कि कोई मरता है तो कहते हैं वो स्वर्ग पधारा। माना हम मानते हैं कि मरने के बाद उसकी आत्मा को शांति मिले, ये हम जो कहते हैं, लेकिन प्रैक्टिकल में ये सिखाया नहीं जाता है। तो हम वास्तविकता में शरीर से भिन्न एक चैतन्य शक्ति है, ये आज विदेश के साइंटिस्ट इसको एक्सेप्ट कर रहे हैं और बहुत सारा डेटा इसके ऊपर आया हुआ है। तो जैसे शरीर के माता-पिता होते हैं वैसे आत्मा के भी माता-पिता होते हैं। तो जो व्यक्ति अपने को आत्मा समझ के परमात्मा में निश्चय रखता है या उसको याद करता है, उसके अंदर बहुत सारे स्पिरिचुअल पावर्स आते हैं जिसके वजह से वो अपने शरीर, मन और इंद्रियों को नियंत्रित रखता है और उसका सामाजिक, शारीरिक और मानसिक स्वास्थ्य भी वो अच्छा रख पाता है। इसलिए आध्यात्मिक स्वास्थ्य सभी स्वास्थ्य की जड़ हम कहेंगे। तो फाइंड आउट कि आपका आध्यात्मिक स्वास्थ्य कैसा है, अपने साथ बात करेंगे। हम इसको ऐसे कहते हैं कि हम सबके जीवन में दो दिन बहुत ज़रूरी है। एक जिस दिन हमारा जन्म हुआ और दूसरा जिस दिन हमें पता चलता है कि मेरा जन्म किस लिए हुआ। फाइंड आउट, अपने आप से बातें करो कि मैं कौन हूँ, कहाँ से आया और मुझे कहाँ जाना है। अपने आध्यात्मिक स्वास्थ्य को अच्छा रखेंगे तो बाकी सभी स्वास्थ्य अपने आप संतुलन में आ जाएंगे। अच्छा, ओम शांति।